Hello cadets, welcome to the fifth lecture of your last seventeenth chapter that is measurement. ठीक है, तो आज अपन को एरिया और वॉल्यूम की बात करनी है, तो बिना किसी देरी के जल्दी से स्टार्ट करते हैं। एरिया क्या होता है मैंने आपको बताया था, किसी भी टू डायमेंशनल बाउंड्री के बीच की जो जगह है, जैसे मैं अगर ये बना दूं तो ये जो जगह है इसको अपन बोलते थे एरिया। ठीक है, एरिया हमेशा अपन स्क्वायर में निकालते थे, याद आ रहा है, मीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर स्क्वायर, तो स्क्वायर यूनिट्स में हम लोग हमेशा एरिया निकालते थे। तो अगर आप देखोगे जो ये मीटर और सेंटीमीटर है ये तो लेंथ की यूनिट है, मतलब जो लेंथ की यूनिट है उसको स्क्वायर करना है, यस और नो, जो भी लेंथ की यूनिट है उसको स्क्वायर करना है। और लेंथ की यूनिट्स का जो कन्वर्जन है वो आपको मालूम है कि one milli ten millimetre equal to one centimetre, ten centimetre equal to one decimetre, ठीक है, ten decimetre equal to one metre, ten metre equal to one decametre, ten decametre equal to one hectometre, ten hectometre equal to one kilometre. ये सारे कन्वर्जन आपको पहले से पता है। अब मेरे को स्क्वायर करना है तो मैं दोनों साइड स्क्वायर कर देता हूं और वो स्क्वायर यूनिट्स का कन्वर्जन आ जाएगा, रटने की जरूरत नहीं है। अगेन मैं बता रहा हूं, जैसे मैंने आपको लेंथ और वेट के लिए नॉर्मल बताया था, milli centi decimetre deca hecto kilometre और टेन टेन का अंतर याद करने का, वैसे ही शॉर्टकट याद करना है। ऐसा जो मैं यहां पर अभी लिखूंगा वो याद करने की जरूरत नहीं है। ये देखो, अब स्क्वायर कर दो, इधर भी स्क्वायर, इधर भी स्क्वायर, इधर भी स्क्वायर। वन का स्क्वायर कितना होगा, वन, तो वन किलोमीटर स्क्वायर कितना हो जाएगा, टेन टेन जा हंड्रेड हेक्टोमीटर का स्क्वायर। ऐसे ही सब में स्क्वायर कर दो, सब में स्क्वायर कर दो, ठीक है, दोनों साइड, तो स्क्वायर यूनिट्स, एरिया की जो यूनिट्स हैं उनके बीच में कन्वर्जन आ जाएगा। तो जैसे अगर इसको कन्वर्ट कर दिया तो वन वन जा वन, वन हेक्टोमीटर का square is equal to hundred decametre का स्क्वायर, फिर वन डेकामीटर का square is equal to hundred metre का स्क्वायर, वन मीटर का square is equal to hundred decimetre का स्क्वायर, वन डेसीमीटर का square is equal to hundred centimetre का स्क्वायर, वन सेंटीमीटर का square is equal to hundred millimetre का स्क्वायर। मतलब देखो, जो चीजें लीनियर में टेन थी, टेन टेन में चेंज हो रही थी, अब कहां पर चेंज हो रही है, सौ सौ में चेंज हो रही है, बस। और कुछ याद नहीं रखना। क्या लेंथ में जो कन्वर्जन था यहां पर भी बिल्कुल वैसा ही कन्वर्जन है, बस टेन की जगह क्या है, ten square. Are you getting my point? और वॉल्यूम में बस और कुछ नहीं रहेगा, टेन की जगह थाउजेंड रहेगा बस। जैसे अब यहां पर देखो, अब अगर आप कन्वर्ट कर रहे हो अपना, मान लो मिलीमीटर से, मिलीमीटर स्क्वायर से मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है, this is your centimetre square, this one is your decimetre square, this one is your metre square, decametre square, hectometre square, kilometre square. तो अब जब भी अपन इनके कन्वर्जन की बात करेंगे, ठीक है, अपन जब भी इनके कन्वर्जन की बात करेंगे तो उधर जाते समय पहले किससे मल्टीप्लाई होता था, सॉरी मैंने एक बार में यहां पर ले आया।
ये तो क्यूब वाला है ना, बाद में आएगा, एक सेकंड, मैं क्यूब वाला ले आया पहले, मीटर स्क्वायर वाला ये है, हाँ, this is your millimetre square, centimetre square, decimetre square, metre square, decametre square, hectometre square and this one is kilometre square. तो जब भी आपको इधर से उधर जा रहे हो तो आपको इस बार 10 से मल्टीप्लाई नहीं करना, 10 की पावर 2 100 से मल्टीप्लाई करना है। जैसे मान लो किलोमीटर को हेक्टोमीटर में कन्वर्ट करना है, किलोमीटर स्क्वायर को, सॉरी किलोमीटर को जब हेक्टोमीटर में कन्वर्ट करते थे तो सिर्फ 10 से मल्टीप्लाई करते थे। अब किलोमीटर स्क्वायर को हेक्टोमीटर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है तो आपको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फिर हेक्टोमीटर को डेका, डेकामीटर में करना है तो फिर 100 से, मतलब किलो से डायरेक्ट डेका करना है तो 100 और 100 10,000, मतलब 10 की पावर 4। यस, 10,000 is 10,000 मतलब 10 की पावर 4, कितने जीरो है? 4, तो 10 की पावर 4, दो जीरो तो 10 की पावर 2, तीन जीरो तो 10 की पावर 3। तो जनरली अब 10 की पावर में लिखेंगे तो आसान होगा, क्योंकि देखो ना, सोचो अगर किलोमीटर से डेसीमीटर में करना है तो कितने जीरो आ जाएंगे, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, 7 8, 8 जीरो, तो 10 की पावर 8 लिखना ज्यादा आसान होगा ना, 10 की पावर 8। तो जब भी उधर जा रहे हो तो मल्टीप्लाई, इधर आ रहे हो तो डिवाइड, और वही milli centi decimetre deca hecto kilometre, वही याद रखना है। बस क्या याद रखना है, जब भी एरिया होगा तो यहां पर अंतर 100 100 का आएगा, और जब भी वॉल्यूम होगा तो ये अंतर कितने का आएगा, थाउजेंड थाउजेंड का। बस जैसे देखो अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम क्या था, थ्री डायमेंशनल स्पेस में, मतलब थ्री डायमेंशनल जो भी ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कितनी जगह है, कितनी चीज आ सकती है, ये वॉल्यूम था। पढ़ा था पहले क्लास में, वॉल्यूम निकालना भी सीखा था। तो ये किसमें आता था unit, metre cube, centimetre cube, kilometre cube, yes, सारी की सारी ये क्वांटिटीज किसमें आती थी, क्यूब में। तो देखो ये क्या हो जाएगा आपका, 1 kilometre equal to 10 hectometre, 1 kilometre equal to 10 hectometre, cube कर दो दोनों साइड, तो 1 kilometre cube is equal to 10, 10 जा 100, 100 इंटू 10, 10 का भी तो क्यूब होगा, 10 इंटू 10 इंटू 10, तो कितना हो जाएगा, 10 10 जा 100, 100 10 जा 1000, ये हो जाएगा आपका 1000 हेक्टोमीटर क्यूब। फिर 1 हेक्टोमीटर क्यूब ये हो जाएगा आपका 1000 decimetre decametre cube, 1 decametre cube आपका हो जाएगा 1000 मीटर क्यूब, 1 मीटर क्यूब हो जाएगा आपका 1000 डेसीमीटर क्यूब, 1 डेसीमीटर क्यूब आपका हो जाएगा 1000 सेंटीमीटर क्यूब, 1 सेंटीमीटर क्यूब आपका हो जाएगा 1000 मिलीमीटर। देखो लेंथ में कितने का अंतर था, 10, एरिया में कितने का अंतर था, 100, और वॉल्यूम में कितने का अंतर आएगा, 1000, 1000 मतलब 10 की पावर 3।
तो थाउजेंड याद मत रखो, नहीं तो अगर तीन बार में तो थाउजेंड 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 वो लिखते ही रह जाओगे आप लोग। क्या करो, टेन की पावर थ्री, अगर एक कन्वर्जन है तो टेन की पावर थ्री, दो टेन की पावर सिक्स, तीन टेन की पावर नाइन, टेन की पावर ट्वेल्व, ऐसे याद रखो। तो टेन की पावर में याद रखोगे तो ज्यादा आसान होगा। क्लियर? तो देखो in unit of volume we take the power of ten की पावर थ्री इंस्टेड ऑफ टेन। टेन की जगह टेन की पावर थ्री का पावर लेते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं। अगेन एकदम सेम वैसे ही, सेम वैसे ही जब आप किलो से मिली की तरफ जा रहे हो, क्यूब, क्यूब के लिए बात हो रही है, ठीक है, this all is for volume, for volume. ये जो था वो किसके लिए था, एरिया, फॉर एरिया, ठीक है, and this one is for volume. तो वॉल्यूम के लिए जब भी आप किलो से मिली की तरफ जा रहे हो तो थाउजेंड थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे, टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, और जब भी मिलो, मिली से किलो की तरफ आ रहे हो क्यूबिक में तो थाउजेंड से डिवाइड करोगे, टेन की पावर थ्री से डिवाइड करोगे। उधर जाते समय टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई, इधर आते समय टेन की पावर थ्री से डिवाइड। चमक गया। एरिया और वॉल्यूम तो बहुत अच्छे से मैंने आपको समझा दिया कि एरिया क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, पिछले क्लास में निकालते कैसे हैं वो भी समझा दिया। बस अभी आपको यूनिट देखनी है, यूनिट का कन्वर्जन। डन, पक्का? चलो now volume, volume ही देखना है लेकिन एक और यूनिट में, लीटर। सुना है ना, घर में दूध आता है तो चार लीटर दूध आया, पानी ऊपर टंकी एक हजार लीटर की टंकी है, तो लीटर, लीटर भी वॉल्यूम का ही यूनिट है। यस। अब देखो जैसे मीटर और सेंटीमीटर दोनों लेंथ की यूनिट थी, दोनों सेम चीज की यूनिट थी, तो दोनों के बीच में रिश्ता था भैया। मीटर और सेंटीमीटर जब ये दोनों सेम चीज की यूनिट थी तो इनके बीच में रिश्ता था। वैसे ही मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब बोलो या डेसीमीटर क्यूब बोलो, ये सब क्या है, वॉल्यूम। और जो लीटर है ये भी किसकी यूनिट है, वॉल्यूम। तो इनके बीच में भी रिश्ता होना चाहिए। यस, तो ये आपको याद रखना है क्या कि अगर एक मीटर बाई एक मीटर बाई एक मीटर का क्यूब है, मतलब आपने एक बॉक्स लिया जिसका लेंथ भी एक मीटर, विड्थ भी एक मीटर और हाइट भी एक मीटर, तीनों एक मीटर, तो उसमें कितना पानी आ पाएगा या कितना कोई भी चीज आ पाएगा, एक हजार लीटर। ये याद रखना। एक मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब मतलब एक मीटर बाई एक मीटर बाई एक मीटर का अगर आप एक डब्बा लोगे तो उसमें एक हजार लीटर पानी आ सकता है या एक हजार लीटर दूध आ सकता है। क्लियर? अब देखो वन मीटर क्यूब कितना डेसीमीटर क्यूब होता है, तो खुद देख लो, मिली सेंटी डेसी मीटर, तो मीटर और डेसीमीटर में कितने का अंतर है, वॉल्यूम, वॉल्यूम है तो सीधे थाउजेंड, और अगर यहाँ से यहाँ जाना होता तो थाउजेंड इंटू थाउजेंड होता। यस, थाउजेंड इंटू थाउजेंड होता, बट यहाँ से यहाँ जाना है बस तो थाउजेंड का अंतर, तो one metre cube is going to be equal to your one thousand decimetre cube. तो देखो अगर यहाँ पर आप ये वैल्यू पुट करोगे वन मीटर क्यूब के जगह, वन मीटर क्यूब के जगह वन थाउजेंड डेसीमीटर क्यूब जब आप ये यहाँ पर पुट करोगे तो देखो आंसर कितना आ जाएगा, One thousand decimetre cube is equal to one thousand litre. One thousand ने वन थाउजेंड को मार दिया, one decimetre cube equal to one litre. तो ये भी याद रखना है। वन मीटर क्यूब में कितने लीटर होता है? वन मीटर क्यूब में एक हजार लीटर। अब यहां से आप कुछ भी निकाल सकते हो अलग अलग चेंज करके, मीटर क्यूब को चेंज करके, लीटर को चेंज करके। अब लीटर भी कैसे चेंज होगा? वैसे ही milli, centi, decimetre, deca, hecto, kilometre वैसे ही चेंज होगा। देखो जैसे अगर मैं आपको बताऊं, एक सेकंड, बट यहां पर ये नहीं आएगा, रुको, और वॉल्यूम ही है लेकिन फॉर लीटर। अब लीटर में क्यूब नहीं आ रहा, लीटर में क्यूब नहीं आ रहा, तो ध्यान से देखो, अब एकदम ध्यान से देखो मेरी बात। बेस क्वांटिटी क्या हो गई अपनी? लीटर। क्यूब नहीं है, लीटर एक क्वांटिटी है, उसमें क्यूब नहीं है। मीटर क्यूब जो था वो क्यूबिक क्वांटिटी था, सेंटीमीटर क्यूब जो था वो क्यूबिक क्वांटिटी था। यहां पर डायरेक्ट क्यूबिक को ही अपन लीटर बोल रहे हैं। तो अब लीटर का क्यूब नहीं करना, तो अब यहां पर कितने का चेंज आएगा? सिर्फ दस का। तो लीटर हो गया, तो देखो ये क्या हो जाएगा? मिली लीटर, ये क्या हो जाएगा? सेंटी लीटर, ये डेसी लीटर, ये लीटर, ये deca litre, hecto litre, kilo litre. ठीक है, बेस क्वांटिटी क्या है? लीटर, तो सारी की सारी लीटर में कन्वर्ट हो गई। अब जब भी कन्वर्ट कर रहे हैं तो किससे करना पड़ेगा? किलो से अगर मिली में जा रहे हैं तो दस दस से मल्टीप्लाई, और इधर आ रहे हैं तो दस दस से डिवाइड। याद रहेगा फॉर लीटर। जब एरिया निकालते थे आप स्क्वायर यूनिट में, मीटर स्क्वायर में, सेंटीमीटर स्क्वायर में, तो स्क्वायर यूनिट को कन्वर्ट करने के लिए सौ से मल्टीप्लाई डिवाइड करते थे। जब वॉल्यूम निकालते थे मीटर क्यूब में, सेंटीमीटर क्यूब में, क्यूबिक क्वांटिटी में, तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई और थाउजेंड से डिवाइड करते थे। अब लीटर के लिए, लीटर के लिए कोई थाउजेंड से मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं करना, किससे करना है? सिर्फ टेन से। मिलीलीटर, सेंटीलीटर, डेसीलीटर, इसमें स्क्वायर नहीं किया आपने, देखो किसी में भी स्क्वायर नहीं है, तो सिर्फ टेन से। डन, चमक गया। तो आप यहां पर इस लीटर को भी कन्वर्ट कर सकते हो और ये मीटर क्यूब को भी कन्वर्ट करना जानते हो। तो जो भी क्वेश्चन दिया रहेगा आप उसके हिसाब से चेंज कर सकते हो, लेकिन फिर भी ये, ये और ये तो याद ही रखना, ये तीन चीजें आप याद रखोगे तो ज्यादा बेटर है। ठीक है, देखो अब ये भी याद रख सकते हो, देखो एक लीटर मतलब कितना? एक हजार मिलीलीटर। एक लीटर मतलब एक हजार मिलीलीटर। यहां से देख लो, लीटर और मिलीलीटर, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड, तो एक हजार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लीटर को मिलीलीटर कन्वर्ट करने के लिए एक हजार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो एक लीटर कितना हो गया? एक हजार मिलीलीटर हो गया। ठीक है, तो देखो एक लीटर की जगह आपने डाल दिया एक हजार मिलीलीटर। अब एक डेसीमीटर क्यूब कितना सेंटीमीटर क्यूब होता है ये देखो, डेसीमीटर क्यूब डेसीमीटर क्यूब कहां है? हाँ, डेसीमीटर क्यूब और सेंटीमीटर क्यूब दोनों के बीच में कितने का अंतर है? 1000 का अंतर है। तो वन डेसीमीटर क्यूब जो है आपका 1000 सेंटीमीटर क्यूब बन जाएगा। तो 1000 centimetre cube is equal to 1000 millilitre. एक हजार ने एक हजार को मार दिया, देखो आंसर क्या आ गया, one centimetre cube equal to one millilitre. मतलब एक सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर का बॉक्स लोगे छोटा सा, तो उसमें जो आएगा वो आएगा कितना, one millilitre. Then clear, one M L का मतलब वन मिलीलीटर मतलब एक सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर बाई एक सेंटीमीटर का क्यूब लोगे, एक क्यूब लोगे जिसका साइड क्या है वन सेंटीमीटर, तो उसमें जितना लिक्विड आएगा that will be one millilitre. तो ये याद रखना है, ये याद रखना है, ये याद रखना है। एक मीटर क्यूब में कितना आता है, एक हजार लीटर। एक मीटर क्यूब में एक हजार लीटर। एक डेसीमीटर क्यूब में एक लीटर, एक डेसीमीटर क्यूब में एक लीटर, और एक सेंटीमीटर क्यूब में एक मिलीलीटर, एक सेंटीमीटर क्यूब में एक मिलीलीटर। बस याद रखोगे ये तीनों को। चलो तो जल्दी से कुछ क्वेश्चंस करेंगे अपन, ठीक है, तीन चार क्वेश्चंस करेंगे, तीन चार पांच क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद आपकी पक्का छुट्टी, फिर उसके बाद अपन करेंसी और उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलो क्वेश्चन, स्क्रीन को पॉज करो और अटेम्प्ट करो। कर लिया attempt. What is the area of a rectangle? एक रेक्टेंगल है, उसका एरिया बताना है, जिसका ब्रेथ है फाइव और लेंथ डबल है, लेंथ डबल है मतलब टेन। अरे इतनी आसान सी अंग्रेजी है भैया, अब क्या मैं क्या करूं? हाँ, चुल्ली भर पानी में मैं डूब मरूं क्या आप लोग मरोगे? सिंपल है ना। देखो ब्रेथ कितना है फाइव, और आपको क्या बोला लेंथ इज डबल, तो length will be double ten, five और टेन। अब एरिया निकालना है, एरिया कैसे निकालते थे? दोनों को मल्टीप्लाई करके। ये भी किसमें है मीटर में, ये भी किसमें है मीटर में, तो फाइव टेन जा फिफ्टी मीटर। बट देखो ऑप्शन किसमें दिया हुआ है सेंटीमीटर में, तो metre square, sorry metre into metre, metre square. अब मीटर स्क्वायर को किसमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखो कैसे करोगे, milli centi decimetre, millimetre centimetre decimetre metre. तो मीटर को कन्वर्ट करना है इसमें सेंटीमीटर में। तो देखो स्क्वायर है, स्क्वायर के लिए क्या करते थे, इधर जाने में हंड्रेड, फिर और उधर जाने में और हंड्रेड, तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अगर अपन को इसको सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो। तो fifty metre square is equal to fifty into hundred into hundred centimetre square. तो देखो कितना आ जाएगा, एक दो तीन चार पांच, पांच लाख सेंटीमीटर स्क्वायर। कोई ऑप्शन है? एक दो तीन चार पांच, पांच lakh centimetre square. D is the correct option.
चमक गया। सिंपल, जब भी एरिया है, स्क्वायर है, मीटर स्क्वायर और कन्वर्ट करना है तो जाते समय किससे करना है, हंड्रेड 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 बढ़ता रहेगा। और सिर्फ लीनियर रहता था जब मीटर तो टेन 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 बढ़ता था और यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड बढ़ेगा और उधर आने में हंड्रेड हंड्रेड कम होगा। डन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। What is the volume of a box whose length is 300 centimeter, breadth is 200 centimeter and height is 200 centimeter? Volume बताना है, एक बॉक्स है, बॉक्स है, ठीक है, इस बॉक्स का वॉल्यूम बताना है। लेंथ है 300 सेंटीमीटर, विड्थ है 200 सेंटीमीटर और हाइट भी है 200 सेंटीमीटर। तो वॉल्यूम कैसे निकालते थे, तीनों को मल्टीप्लाई करके, तो 300 इंटू दो सौ इंटू दो सौ, ये क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन आंसर देखो मीटर क्यूब में है। जब मीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट किए थे तो सौ सौ से दो बार मल्टीप्लाई किए थे, तो अभी क्या करना पड़ेगा, सौ सौ से दो बार डिवाइड। तो दो जीरो ने दो जीरो को मार दिया, दो जीरो ने दो जीरो को मार दिया, देखो आंसर कितना आ गया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, बारह सौ metre cube. Sorry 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 sorry, गलती हो गई, गलती हो गई मालिक, गलती हो गई, दो सेकेंड। स्क्वायर नहीं है, क्यूब है, वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। तो सेंटीमीटर क्यूब, इतना सेंटीमीटर क्यूब, अभी इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, तो देखो मीटर क्यूब में कैसे कन्वर्ट करोगे, मिली सेंटी डेसी मीटर, मीटर को सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना है मीटर में, तो उधर जा रहे हैं तो एक हजार से डिवाइड किया, फिर एक हजार से डिवाइड किया, वॉल्यूम है क्यूब, क्यूब है तो एक हजार, याद रखना स्क्वायर था तो सौ, क्यूब है तो एक हजार, तो एक हजार एक हजार से दो बार डिवाइड करना है, एक हजार और एक हजार से दो बार डिवाइड करना है, तो दो जीरो दो जीरो मर गए, दो जीरो दो जीरो मर गए, ये दो जीरो दो जीरो मर गए, बस कितना आ गया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व मीटर, ठीक है क्या, twelve metre cube is the answer. चमक गया। क्या किया, वॉल्यूम था, वॉल्यूम में जब जा रहे हैं तो हजार हजार से डिवाइड होगा, और कहां जा रहे हैं, राइट, जब भी राइट में जा रहे हैं तो हजार से डिवाइड, लेफ्ट जा रहे हैं तो हजार से मल्टीप्लाई। या खुद सोच लेना ना, बड़ी यूनिट में जा रहे हो तो वैल्यू छोटी होती जाएगी ना, तो डिवाइड करना है, बड़ी वैल्यू में जा रहे हो तो डिवाइड करते जाना है, और छोटी वैल्यू में जाते जा रहे हो तो बढ़ाते जाना है, मल्टीप्लाई करते जाना है। डन, याद रहेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, चार लीटर को कन्वर्ट करना है सेंटीलीटर में, ठीक है क्या, चार लीटर को कन्वर्ट करना है सेंटीलीटर में, तो ये तो सिंपल है, मिली सेंटी डेसी लीटर, ठीक है, आगे तो लिखने की जरूरत नहीं है। लीटर को कन्वर्ट करना है किसमें, सेंटीलीटर में, तो उधर जाते समय टेन और फिर टेन, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो four into hundred is your four hundred litre, four hundred centilitre, sorry four hundred centilitre, four litre is equal to four hundred centi.
इजी है, बस एक लाइन है जो स्टार्टिंग से अपन यूज करते आ रहे हैं, milli centi decimetre deca hecto kilometre, बस डन। चलो आगे, calculate 4.5 metre cube into, calculate नहीं होगा कन्वर्ट होगा, ठीक है, कन्वर्ट 4.5 मीटर क्यूब को लीटर में कन्वर्ट करना है। तो खुद सोचो एक मीटर क्यूब में कितने लीटर होते थे, 1000 लीटर, तो 4.5 मीटर क्यूब में कितने होंगे, 4.5 इंटू 1000 लीटर। एक मीटर क्यूब में कितना होता था, 1000 लीटर, तो 4.5 में कितना होगा, 4.5 इंटू 1000, मतलब 4500 लीटर, 4500 लीटर इज द आंसर। एकदम इजी था, एकदम ज्यादा इजी क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, पॉज करो, अटेम्प्ट करो, अटेम्प्ट करो, फिर मैं आपको बताऊंगा। चलो सेंटीमीटर क्यूब को मिलीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, तो मिली सेंटी ये तो सामने सामने आ रहे हैं, मिली सेंटी, तो मिली सेंटीमीटर से मिलीमीटर आना है, उधर जाना है लेफ्ट में, तो और क्या है क्यूब, क्यूब है तो 1000, 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 20 इंटू 1000 करोगे तो कितना आ जाएगा, 20,000 मिलीमीटर क्यूब। तो आप क्या बोलोगे, 20 centimetre cube is equal to 20,000 millimetre. Easy है। अगर जो बेसिक मैंने बताया है, रामबाण आपको बताया, अगर वो दिमाग में है तो आप कभी गलत नहीं करोगे, हमेशा सही आंसर आएगा। चमक रही है ना ये बात पक्का सबको? चलो नेक्स्ट, अब नेक्स्ट है आपका इंडियन करेंसी। इंडियन करेंसी अपन करेंगे नेक्स्ट क्लास में। चमक गया, रिवाइज करते जाओ और नोट्स बनाते जाओ, कोई आपको आपकी जगह से नहीं हिला सकता, कोई। और बोलने दो दुनिया जो बोल रही है, जो कर रही है, आप अपना काम देखो, आप अपने ऊपर देखो, ध्यान दो, किसी से कंपेयर मत करो। कर रहे हैं घर वाले कर रहे हैं, आसपास वाले कर रहे हैं, सबको गलत चीजें पता है, सबको गलत पेरेंटिंग पता है, किसी की मत सुनो। कोई आपको कंपेयर कर रहा है, आपको मालूम है बस आपके अंदर कितनी काबिलियत है, कोई और जज नहीं कर सकता आपको। यस, तो प्रॉपर नोट्स बनाओ, प्रॉपर आराम से पढ़ो। पढ़ाई में मन नहीं लग रहा कोई बात नहीं, किसी चीज में तो मन लग रहा होगा, उसको बेस्ट से बेस्ट करो ना। फुटबॉल खेलते तो इतना बेस्ट खेलो कि आपसे अच्छा कोई ना खेलता हो, बैडमिंटन खेलते हो तो इतना अच्छा खेलो, कैरम खेलते तो, स्केचिंग करते हो तो इतना अच्छा करो, कुछ और क्रिएटिव चीज करते हो तो वो करो। मैथ्स बहुत पसंद है, मैथ्स पढ़ो, कोई और चीज पसंद है, जो चीज पसंद है ना उसमें अपना बेस्ट दो। This is known as development, this is known as education. Education है कि आप अपने अंदर की जो काबिलियत है उसको डेवलप करो, उसको सीखो, उस चीज को और अच्छे से अच्छा बेहतर करते रहो। This is education. Education का मतलब ये नहीं है कि सिक्स क्लास में 99% ले आए, टेंथ में 99% ले आए।
ये सब कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रखो, पेरेंटिंग अलग है, ठीक है, लोगों को गलत पता है, सब कंपेयर करते हैं, आज की डेट में सब गलत है, कोचिंग इंस्टीट्यूट, टीचर सब। तो आप अपने ऊपर देखो कि आपके अंदर डेवलपमेंट हो रहा है या नहीं। अगर हो रहा है तो आप सही राह पर हो, और अगर आप सही राह पर हो तो खुशी आपको मिलेगी, सक्सेस आपको मिलेगा, पैसा आपको मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का, नेक्स्ट क्लास में आगे चालू करेंगे। तो अभी इस क्लास को एंड करते हैं, तो तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।